Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए Amazing Kitchen Tips लेके आई हूँ। ये छोटे से किचन टिप्स आपके बड़े काम आने वाले हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसा किचन टिप्स है जो आप चाहते हैं कि मैं अपने चैनल पे शेयर करूँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए या कोई भी टिप्स पसंद आए उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को घंटी के साथ, ताकि आपको आने वाले वीडियो के सारे नोटिफिकेशन मिल सकें। तो चलिए देर नहीं करते हैं, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन बहुत ही काम की है। मिक्सी जार में से अक्सर स्मेल आती है। अगर आप अदरक और प्याज या लहसुन इस तरह से पीसते हैं तो इसमें स्मेल बैठ जाती है। तो इस स्मेल को निकाले कैसे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आधा लेमन लेना है, नींबू ले लेना है और आपको इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके मिक्सी जार में डाल देना है। फ्रेंड्स, ये टिप मैंने खुद ने ट्राई करी है और मैं हमेशा करती हूँ इस तरह से। इस तरह से आपको करके इसको मिक्सी को चला देना है। दो से तीन बार आप मिक्सी को पल्स कीजिए और आप देखिए इसका पूरा जो रस है वो आपके पूरे मिक्सी जार में फैल चुका है और इसके वजह से जो अंदर से बदबू आ रही थी, जो स्मेल थी, अ, प्याज की, लहसुन की, वो सब निकल जाएगी। इसके बाद आपको इसको नॉर्मल आप जैसे धोते हैं उसी तरह से आप इसे वॉश कर लीजिए। जो हल्दी के भी दाग होंगे ना वो भी निकल जाएंगे। ज़रूर ये टिप आप ट्राई करिए। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर दो देख लेते हैं। तो ये अंडों को लेकर है। अगर आप अंडे खाते हैं तो ये टिप आपके लिए है फ्रेंड्स। और अक्सर हम अंडे बॉईल करते हैं तो इसका छिलका ठीक से उतरता नहीं है, तो उसके लिए छोटी सी टिप है। जब भी आप अंडा बॉईल करें तो पानी में आप दो चम्मच कुकिंग ऑयल डालें। कुकिंग ऑयल आप जो भी यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं, कोई यहाँ स्पेसिफिक नहीं है। अंडों को आप रख दीजिए पानी में और इसे अच्छी तरह से बॉईल होने दें। पाँच से सात मिनट में फ्रेंड्स अंडे बॉईल हो जाते हैं। फिर इसे ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद आप इस तरह से इसे तोड़िए और हाथों के बीच में इसे रोल करिए। इससे छिलके एकदम अच्छी तरह से टूट जाते हैं और बाद में आप इस छिलकों को निकाल दीजिए। आप देखेंगे कि कितनी अच्छी तरह से छिलके निकल रहे हैं और फटाफट से ये, अ, स्लिप हो जाते हैं ऑयल के वजह से। और ये देखिए निकल गया है। तो इसी तरह से आप नेक्स्ट टाइम जब भी एग बॉईल करें तो ऑयल ज़रूर डालें पानी में और आप इस तरह से अंडे का छिलका उतार लें। ये टिप आपके लिए यूज़फुल थी या नहीं, इसके लिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर तीन बता देती हूँ। तो ये ढोकला कुकर या इडली कुकर को लेकर है। जब भी हम कुक करते हैं, स्टीम करते हैं तो नीचे का जो तला होता है वो काला पड़ जाता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सिर्फ एक चीज़ आपको पानी में डालना है। आपको पानी ले लेना है जिससे आप स्टीम करते हो ढोकला कुकर या इडली कुकर को, और इसके अंदर एक चीज़ डालनी है, वो है लेमन। लेमन नहीं फ्रेंड्स, लेमन का छिलका डालना है। ये लेमन मैंने यूज़ किया हुआ था और बाद में मैंने फ्रिज में ऐसे ही रख दिया था। बस आपको ये लेमन का टुकड़ा अंदर डाल देना है बस। फिर आप जैसे स्टीम करते हो आपकी इडली या ढोकला, उस तरह से आप इसको स्टीम करें। आपका जो कुकर का तला है बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। ये टिप मैं हमेशा यूज़ करती हूँ जब भी मैं ढोकला बनाती हूँ, क्योंकि मैं गुजराती हूँ। तो आप ज़रूर ये टिप फॉलो करिएगा। अगर आपके लिए काम की है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर चार बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो ये तवे को लेकर है। जब भी हम पराठे वगैरह बनाते हैं तो इस तरह से तवा काफ़ी ख़राब हो जाता है, वो भी एक टाइम पर ही। तो इसको आपको क्लीन कैसे करना है, उसके लिए आपको तवा गर्म करना है। जब ये मैं स्पेशली वीडियो के लिए कर रही हूँ, जब आप पराठे वगैरह बना ले उसके बाद तुरंत आप कर ले। तो आपको लेना है लेमन और यहाँ फॉक ले लिया है, इस तरह से आपको लगा देना है और गरम तवे पे आपको इसको इस तरह से रगड़ना है। तो ये देखिए, इससे आपके तवे पे जो भी ऑयल के दाग होंगे, ऑयल के स्टेन्स होंगे, वो सब निकल जाएगा। यहाँ हैंडल के पास आप देखिए कितना कालापन है, तो आप पूरा नोटिस कर लीजिए कि अभी तवा कैसे है और बाद में ये कैसे होने वाला है। और आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा देखिए गंदगी निकल रही है, मतलब जो ऑयल के जो दाग है वो निकल रहे हैं। इसके बाद अगर बहुत ज़्यादा है तो आपको बेकिंग सोडा इस तरह से डाल देना है और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालना है और जो लेमन हमने फॉक पे लगाया था उसी से आपको रगड़ना है। तवा गरम है फ्रेंड्स, तो आप इसी तरह से उसको रगड़िए। गैस को बाद में आप बंद कर दीजिए इस टाइम पर और इसको अच्छी तरह से आप रगड़िए लेमन के हेल्प से। पानी देखिए कितना ब्राउन हो गया है क्योंकि यहाँ सब ऑयल निकल चुका है। आपका तवा अगर बहुत ज़्यादा गंदा है फ्रेंड्स तो आप स्क्रबर के हेल्प से भी इस तरह से थोड़ा घिस सकते हैं। अगर ये ट्रिक आप तुरंत पराठे बनाने के बाद या तवा यूज़ करने के बाद करेंगे तो आपका तवा हमेशा क्लीन रहेगा। थोड़ा सा रगड़ने के बाद आप इसे धो दें, आप देखेंगे कि आपका तवा एकदम क्लीन हो गया है। तो जब भी आप नेक्स्ट टाइम पराठे बनाएं तुरंत ही ये ट्रिक फॉलो करें, आपका तवा कभी भी गंदा नहीं रहेगा, हमेशा इस तरह से चमकता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर पाँच की बारी है। तो ये भिंडी को लेकर है। अगर आप चाहते हैं बहुत ही कुरकुरी आपकी भिंडी बने तो आपको क्या करना है, बनाने से चार से पाँच घंटे पहले इसे चॉप कर लेना है। अगर ठंडी का मौसम है तो आप इसे चॉप करके बाहर रहने दें, अगर गर्मी का मौसम है तो आप इसको चॉप करके फ्रिज में रख दें। जैसे मुझे नेक्स्ट डे सुबह बनानी है तो मैं रात को ही इसे काट लेती हूँ और फ्रिज में रख देती हूँ और नेक्स्ट डे इसे कुक करती हूँ। इससे आपकी भिंडी स्टिकी नहीं बनेगी, एकदम अच्छी कुरकुरी बनेगी।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये Amazing Kitchen tips? छोटी सी kitchen tips होती है बट बड़े ही काम की होती है। इनमें से कौन सी kitchen tips आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए मुझे कमेंट करिएगा। और अगर आप कोई भी kitchen tips यूज़ करते हैं तो आकर फिर से आप आपके फीडबैक एंड सजेशन ज़रूर दीजिएगा। आपके फीडबैक एंड सजेशन मेरे चैनल पे ऑलवेज वेलकम है। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.